यदि आपका भी pm kisan samman nidhi योजना का पैसा आना बंद हो गया तो बिल्कुल इस वीडियो को देखिए, हम इसमें स्टेप बाय स्टेप बताए हैं आप खुद से अपने फ़ोन से किस तरह से ठीक कर सकते हैं। मात्र तीन घंटे में आपका पैसा आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। चाहे किसी भी कारण आपका पैसा रुक गया हो तो बिल्कुल इस वीडियो को देखिए। हम इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं कि किस प्रकार से अपना पैसा अपने बैंक अकाउंट में प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, हम आ गए हैं। जैसे कि आप सबको पता होगा कि आज अठारहवां किस्त आने का डेट था, जो कि पैसा आ चुका है बहुत सारे कैंडिडेट के अकाउंट में, यानी बहुत सारा लाभुक है जिनके बैंक अकाउंट में पैसा आ चुका है और बहुत सारा बैंक अकाउंट में अभी तक पैसा नहीं आया है, जिसका बहुत दिन से पैसा रुका हुआ है। यदि आप भी इस तरह आपका भी समस्या है तो बिल्कुल इस वीडियो में बने रहें। हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि किस प्रकार से आप अपना टोटल पैसा अपने बैंक अकाउंट में प्राप्त कर सकते हैं। आपको किसी भी सरकारी दफ्तर जाने की भी ज़रूरत नहीं है, आप आराम से इसी जगह पे वीडियो देख के आराम से आप इसका काम कर सकते हैं। जैसे कि साथियों, हमारे देश में pm kisan samman nidhi योजना की जितने भी लाभुक हैं सबके अकाउंट में दो दो हज़ार रुपया कर करके राशि उसके अकाउंट में पहुंच चुका है। आज पाँच अक्टूबर 2024 को हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने महाराष्ट्र मुंबई से इसका पैसा मार दिया गया है और बहुत सारे लाभुक जो है उसके अकाउंट में पैसा आ गया है। जितना भी आपका पैसा रुका हुआ है फ्रेंड, अठारहवां किस्ती तक जितना भी आपका पैसा रुका हुआ है सारा पैसा आपके बैंक अकाउंट में मिल जाएगा। तो चलिए हम चलते हैं आगे की प्रोसेस की तरफ। तो हमको गूगल में आ जाना है और गूगल में हमको लिखना है पीजी पोर्टल। जी हाँ फ्रेंड, लिंक Description Box में दिया गया है, आप वहाँ से भी इसको ओपन कर सकते हैं। फर्स्ट में जो लिंक आएगा उसी लिंक में आपको क्लिक करना है फ्रेंड। जैसे उस लिंक पे आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे सारा फैसिलिटी दिया गया है। यदि आपका किसी भी प्रकार का कोई भी समस्या हो तो आप डायरेक्ट इस पोर्टल पे जाके कंप्लेंट कर सकते हैं। ये पोर्टल एक प्रकार से कंप्लेंट पोर्टल होता है फ्रेंड। जी आपको हम और एक बार बता दें, ये जो पोर्टल है ये एक प्रकार से कंप्लेंट पोर्टल होता है फ्रेंड। यदि आप सरकारी दफ्तर जाते जाते थक गए हैं और आपका काम नहीं हो रहा है तभी इस पोर्टल को आप यूज कर सकते हैं। अन्यथा आप हो सके तो अपने सरकारी दफ्तर में जाके ही पीएम किसान का सॉर्ट आउट कर ले, जो भी समस्या है उसका सॉर्ट आउट आप ऑफिस में जाके ही कर लें। जी हाँ, आप यहाँ कोना में देख सकते हैं एक जगह साइनिंग का ऑप्शन दिख, दिखता होगा आपको, उसी में आपको क्लिक कर देना है फर्स्ट राउंड में। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है, यहाँ पे मिल जाएगा आपको सारा फैसिलिटी, आपको किस प्रकार से इसमें रजिस्ट्रेशन होना है, किस प्रकार से आपको कंप्लेंट देना है। जी हाँ फ्रेंड, ये आपको एक बार और बता देते हैं, ये कंप्लेंट पोर्टल होता है। यदि इस पर आप रजिस्ट्रेशन करते हैं तो हंड्रेड परसेंट आपका काम हो जाएगा। ऐसा बात नहीं कि इसमें रजिस्ट्रेशन करने के बाद भी आपका काम रुका रहे। इसमें जैसे ही आप कंप्लेंट करते हैं तो आपका काम हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। यदि आपका काम सरकारी दफ्तर में ना हो तब जाके आप इस ट्रिक्स को अपनाइएगा, नहीं तो बेहतर होगा कि आप सरकारी दफ्तर में जाकर ही काम करा लीजिए।
तो चलिए हम डिजिटल सेवा पोर्टल पे क्लिक करते हैं और आप अपना आईडी पासवर्ड चाहे तो बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। नया रजिस्ट्रेशन आईडी आराम से आप बना सकते हैं, ओटीपी के थ्रू भी इसमें लॉगिन हो सकते हैं। तो चलिए हम, मेरे पास सीएससी आईडी है तो हम डिजिटल सेवा लॉगिन से चलते हैं ताकि वीडियो में ज़्यादा भी लंबाई ना हो और जल्दी आपको पता चले किस प्रकार से इसका काम होता है। जैसे फ्रेंड हम लॉगिन हो जाते हैं, लॉगिन होने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है कि वो कौन इसका यूज़र है, वो भी आपको यहाँ दिख जाता होगा। सारा चीज़ यहाँ आपको देखने को मिल जाएगा। तो आप कोने में आप देख सकते हैं पब्लिक गाइडलाइन बोल के एक ऑप्शन होगा डैशबोर्ड के नीचे, उसी में आपको क्लिक करना है फ्रेंड। आप नीचे देख सकते हैं पब्लिक गाइडलाइन का एक ऑप्शन होगा डैशबोर्ड के नीचे। जी हाँ, जैसे डैशबोर्ड के नीचे आप क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको कुछ नहीं करना, कहीं नहीं देखना। ये चेक बॉक्स आपको जो दिख रहा है, चेक बॉक्स में आपको एक बार क्लिक कर लेना है। जैसे चेक बॉक्स में क्लिक कीजिएगा और फिर आपको सबमिट कर देना है। जैसे आप सबमिट कीजिएगा फ्रेंड तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। आप देख सकते हैं गवर्नमेंट का जितना भी स्कीम चल रहा है, जितनी भी योजना चल रहा है या जितने भी पदाधिकारी हैं, जिस पर भी चाहे आप यहाँ से कंप्लेंट कर सकते हैं, लेकिन उसका सबूत होना चाहिए तभी आप इसमें कंप्लेंट कर सकते हैं। तो सिंपली मेरा काम है पीएम किसान में जो मेरा पैसा नहीं आ रहा है उसके लिए हमको इस जगह पे मतलब कंप्लेंट डालना है। तो हमको आ जाना एग्रीकल्चर में। यहाँ देख सकते हैं एग्रीकल्चर एंड फार्मर दिखता होगा आपको एक नंबर पे। चलिए यहाँ पे बहुत सारा फैसिलिटी है फ्रेंड, एक बार आपको दिखा देते हैं कि यहाँ पे कितना सारा मतलब ये है। आप देख सकते हैं सारा ऑप्शन एक बार आपको दिखा देते हैं। और एक नंबर पे आपको जाना है, यदि आप पीएम किसान के लिए मतलब कंप्लेंट डालना चाहते हैं तो आपको एक नंबर पे जाना होगा फ्रेंड। और देख लीजिए यहाँ पे बहुत सारा फैसिलिटी दिया गया है। यदि आपको पीएम किसान सम्मान निधि योजना के रिलेटेड कोई समस्या है तो आपको आ जाना है एक नंबर पे। एक नंबर पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा एग्रीकल्चर एंड फार्मर हाईवेयर का, उसी में क्लिक कर देना। उसमें जैसे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको सबसे पहले ऊपर में पीएम किसान यहाँ पे दिख, दिखता होगा। आप एक जगह खोजिए, यहाँ आपको मिल जाएगा पीएम किसान। जी हाँ, पीएम किसान सम्मान निधि योजना देखिए यहाँ पे मिल गया है। तो आप भी अपना खोज लीजिएगा, वहाँ पे पीएम किसान सम्मान निधि योजना का जो ऑप्शन मिलेगा उसमें क्लिक करना है पहले में, और सेकंड में आपको जो क्लिक करना है उसके बाद सेकंड में आपको सिलेक्ट करना है किस वजह से आपका पैसा रुका है। यदि पैसा आपके खाते में नहीं आ रहा है तो इंस्टॉलमेंट की वजह से लिख, लिख दीजिएगा। ऑप्शन सब कुछ दिया हुआ है, बस आपको उसी ऑप्शन में आपको क्लिक कर देना। आपका अगर पैसा नहीं आ रहा है तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको दिखता होगा नॉट रिसीव इंस्टॉलमेंट, उसमें क्लिक कर देना। मेन जो आपका रहेगा फ्रेंड वो पीएम किसान सम्मान निधि योजना रहेगा। उसके बाद नीचे आपको एक बॉक्स दिखता होगा, इस बॉक्स में आपको फिलअप करना है यानी लिखना है। आपका जो भी समस्या है, जो भी प्रॉब्लम है, उस चीज़ को आपको इस जगह पे लिखना होगा।
यानी आपका कोई समस्या है, किसी प्रकार की दिक्कत है, तो बिल्कुल आप यहाँ पे टाइपिंग कर सकते हैं और टाइप करके लिख सकते हैं। तो चलिए इसमें किस प्रकार से टाइप करना है वो भी हम आपको टाइप करके दिखा चुके हैं। बिल्कुल बने रहे इस वीडियो में। यदि आपका pm kisan samman nidhi योजना का लाभ अभी तक नहीं मिला है तो बिल्कुल वीडियो में बने रहे फ्रेंड। और यहाँ पे टाइप करने के बाद आपको इस जगह पे आधार कार्ड को नीचे पे अपलोड करना होगा। उससे पहले हम इस पोर्टल के बारे में आपको समझा देते हैं फ्रेंड। और एक बार इस पोर्टल से यदि आपका सरकारी दफ्तर में काम ना हो तभी इस पोर्टल का यूज कीजिएगा, अन्यथा पहले सरकारी दफ्तर में जाके काम करा ही लीजिए, वही बेहतर रहेगा। तो चलिए हम यहाँ पे बॉक्स पे लिखते हैं, जिस प्रकार से हम लिखते हैं सेम टू सेम आप भी इसी प्रकार से यहाँ लिखें ताकि आपको कोई समस्या ना हो। तो चलिए लिखने का तरीका जो होता है वो आप अपने देसी लैंग्वेज में भी लिख सकते हैं अपने हिसाब से, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए हम यहाँ पे लिख लिए हैं, जय हिंद सर, मेरा नाम। देखिए जी हाँ फ्रेंड, जिस तरह हम लिख रहे हैं आप सेम टू सेम इस तरह भी लिख सकते हैं। और यदि आपका इंग्लिश बहुत अच्छा है तो आप इंग्लिश से भी लिख सकते हैं, उससे कोई सिक्का शिकवा शिकायत नहीं है। जी हाँ, या हम ए बी सी डी लिख दिए वहाँ पे अपना नाम लिख सकते हैं। हम जिस प्रकार से भरें, यदि आप उतना नहीं आपको आता है तो सेम टू सेम इसी तरह भी भर सकते हैं, उससे कोई दिक्कत हो समस्या नहीं है, आपका काम सारा हो जाएगा। जैसे इस पे ऑनलाइन करके सबमिट कर देते हैं फ्रेंड, तो आपका दो से चार घंटा से पाँच घंटा में आपका मतलब रिव्यू कर लिया जाएगा, चेक कर लेगा, देख लेगा। उसके बाद जो भी आपका प्रॉब्लम हो समस्या है तुरंत आपके नज़दीकी ब्लॉक में इस चीज़ को भेज दिया जाएगा और नज़दीकी ब्लॉक में जैसे ही आएगा तुरंत आपका काम हो जाएगा फ्रेंड। तो आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। यदि आपका मतलब आप थक गए हैं ऑफिस वगैरह जा जा के, तो आराम से आप इस पोर्टल से काम कर सकते हैं। इस पोर्टल में यदि आप किसी का मतलब कंप्लेंट कर रहे हैं, यानी खुद का मतलब आपका काम करा रहे हैं, तो समझ लीजिए फ्रेंड ये एक प्रकार का कंप्लेन है। यदि आपके घर में चार आदमी, पांच आदमी या सात आदमी का pm kisan samman nidhi योजना का लाभ मिल रहा है तो फिर आपको इसका लाभ नहीं मिलेगा। बहुत सारा घर में, बहुत सारा गांव में ऐसा ऐसा भी है फ्रेंड, हम लोग जानते हैं, देहाती आदमी हैं, हम लोग जानते हैं कि pm kisan samman nidhi योजना का लाभ बहुत कोई ऐसा ऐसा है कि दो आदमी, तीन आदमी एक ही घर में उठा रहा है। यदि आपका भी इस तरह का कोई समस्या है तो बिल्कुल इस पोर्टल से आप कंप्लेन ना करें। यदि आपके घर में सिर्फ आप ही को इसका बेनिफिट मिल रहा है और वो भी आपका रुक गया है तो बेझिझक इस पर कंप्लेन कर सकते हैं। लेकिन हाँ, पहले आप सरकारी ऑफिसर से पहले बात कर लीजिए, यदि उन्होंने आपका काम करने से मना कर दिया है तभी जाके आप यहाँ पे उसका कंप्लेन कर सकते हैं। लेकिन हम तो यही कहेंगे फ्रेंड, इसमें कंप्लेंट करने से पहले एक बार ब्लॉक पे ज़रूर जाएं, वहाँ पे अपना कागज़ दें, उनसे बात करें। यदि वो आपका काम कर देता है तो बढ़िया बात है, नहीं करता तो उनको एक चीज़ बोल दीजिए, यदि सर आप नहीं करते हैं तो हम इसी चीज़ को कंप्लेंट करते हैं पीजी पोर्टल में। जी हाँ, सरकारी ऑफिसर अधिकतर इस नाम, इस पोर्टल को पीजी पोर्टल के नाम से जानता है फ्रेंड। यदि आप इस चीज़ को उनको बोल देते हैं तो वो हो सके कि आपका काम जल्द से जल्द कर दें। पीजी पोर्टल का नाम सुनते ही बहुत सारा सरकारी अधिकारी को मतलब डर लगने लगता है।
इसमें जो भी कंप्लेंट जाएगा फ्रेंड, यहाँ नहीं जाता, डायरेक्ट ये कंप्लेंट जो है आपका स्टेट जाएगा, नहीं तो सेंट्रल जाएगा। फिर स्टेट या सेंट्रल से आपके नज़दीकी ज़िला भेज दिया जाएगा और ज़िला से फिर इस कंप्लेंट को आपके ब्लॉक में भेज दिया जाएगा और आपका काम 24 घंटे के अंदर उनको मतलब बोलेगा कि आप इनका काम 24 घंटे के अंदर कीजिए, चाहे जो भी हो जाए। 24 घंटा मामूली बात है फ्रेंड, पाँच घंटा, तीन घंटा, चार घंटा में काम हो जाता है। तो जैसे कि आप यहाँ पे लिख दीजिएगा, यहाँ देखिए जो भी लिखिएगा बढ़िया से लिखिएगा ताकि उनको भी जो भी पढ़े उनको भी ख़राब ना लगे। और यहाँ पे किसी का भी कंप्लेंट, किसी का नाम लेके कंप्लेंट नहीं करना है फ्रेंड, वरना आपको भी आगे चल के बहुत ज़्यादा समस्या का सामना करना पड़ सकता है। जिस तरह एक आवेदन जिस तरह से लिखा जाता है सेम टू सेम आप यहाँ पे उसी तरह से लिख सकते हैं, इससे कोई प्रॉब्लम और समस्या भी क्रिएट नहीं होगा। जैसे आप इसको लिख के कंप्लीट कंप्लीट कर लेते हैं तो नीचे आपको अपलोड का एक ऑप्शन मिलेगा। आप यहाँ पे अपना ज़मीन रसीद, पर्चा, आधार कार्ड, वंशावली जितना भी कुछ हो सब चीज़ अपलोड कर दीजिए तो और बेहतर रहेगा फ्रेंड। नीचे आपका चार एम बी का साइज़ मांगा गया हो सके ज़मीन का पर्चा रसीद और ये खजना रसीद, पर्चा और वंशावली ज़रूर अपलोड करके रखिएगा फ्रेंड। और आधार कार्ड उसके साथ ज़रूर अटैच कर लीजिएगा, वो बेहतर रहेगा, उनको काम करने में कोई समस्या का सम, सामना ना करना पड़ेगा ऑफिसर सबको भी। यदि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं तो हम ये इससे भी बड़े बड़े योजना के बारे में बताते रहेंगे ताकि आपको उस योजना का लाभ मिलते रहे। यदि किसी प्रकार कोई योजना का लाभ आपको मिलते मिलते रुक गया तो इसको किस प्रकार से ठीक करना है उसके बारे में भी हम बताते रहते हैं। यदि आप कुल मिला के बात यह है, यदि आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो इसका बेनिफिट सिर्फ आपको मिलेगा और ज़रूर इसका बेनिफिट मिलेगा। जैसे अभी pm kisan samman nidhi योजना का यदि आपका पैसा रुका हुआ है तो आप लाइव देख सकते हैं कि इसका कितना जल्दी रिस्पॉन्स लिया जाता है। यदि आप इस तरह करते हैं तो आपको दो से चार घंटे में आपका बैंक अकाउंट में आपका जितना भी बकाया राशि है जमा होना शुरू हो जाएगा। और यदि आपको कोई शिकवा शिकायत है और किसी प्रकार का कोई डाउट है तो बिल्कुल आप हमें कमेंट कीजिए, हम उसके रिलेटेड वीडियो बना के आपको अपलोड कर देंगे ताकि आपको भी काम करने में या कोई चीज़ में समस्या ना हो। जय हिंद फ्रेंड, मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।